एक बार किसी वित्तीय समस्या में फंसकर तेनालीराम ने राजा कृष्णदेव राय से कुछ पैसे उधार लिए। महाराज, मेरी आपसे हाथ जोड़कर विनती है, कृपया करके आप मुझे कुछ पैसे उधार देने का कष्ट करें। तय समय पर मैं आपके पैसे वापस लौटा दूंगा महाराज। हाँ, क्यों नहीं तेनालीराम, सबकी मदद करना हमारा फर्ज है, और फिर तुम तो वैसे भी हमारे दरबार के एक अधिकारी हो। चलो बताओ, तुम्हें कितने पैसों की जरूरत है? बस केवल बीस हजार रुपये चाहिए महाराज। क्या बीस हजार? इतने रुपयों का तुम क्या करोगे तेनालीराम? सुना है महाराज, पड़ोसी राज्य में एक बहुत अच्छे बुनकरों का गांव है जो बहुत ही महीन धागा बनाते हैं। महाराज, मेरे पड़ोस में भी कुछ बुनकर रहते हैं जो बहुत ही सुंदर कपड़ा बनाते हैं। महाराज, कल रात को मेरे पास उनका मुखिया आया था और उसने मुझसे कहा, तेनालीराम जी, सुना है पड़ोस के राज्य में बुनकरों ने बहुत ही अच्छा और महीन धागा बनाया है। हमारे राज्य के बहुत सारे व्यापारियों ने वो धागा खरीदा है। तेनालीराम जी, यदि आप हमारी मदद कर दें तो हम भी वो धागा खरीद सकते हैं, जिससे हम लोग बहुत ही अच्छा कपड़ा बना सकते हैं। तो इसके लिए मुझे क्या करना होगा? यदि आप महाराज कृष्णदेव राय से हमारे लिए बीस हजार रुपये उधारी ले आओ तो उनसे हम लोग वो धागा लाकर अच्छा कपड़ा बना सकते हैं। तेनालीराम जी, हम चार महीने के तय समय पर आपको सारा पैसा वापस लौटा देंगे। ठीक है तेनालीराम, हम तुम्हें रुपए देते हैं, लेकिन याद रहे, इन पैसों के लिए सिर्फ तुम जिम्मेदार रहोगे। चार महीने के तय समय पर तुम्हें ये पैसा वापस करना होगा। हाँ ठीक है महाराज, ये लो धनीराम पैसे, लेकिन ध्यान रहे चार महीने के तुरंत बाद महाराज को ये पैसे वापस करने होंगे, नहीं तो भविष्य में महाराज हमारी कभी भी मदद नहीं करेंगे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद महाराज, हम तय समय पर आपको पैसा वापस कर देंगे। एक दिन राजा को तेनालीराम की पत्नी की ओर से एक पत्र मिला। उस पत्र में लिखा था कि तेनालीराम बहुत बीमार है। तेनालीराम कई दिनों से दरबार में भी नहीं आ रहा था, इसलिए राजा ने सोचा कि स्वयं जाकर तेनालीराम से मिला जाए। साथ ही राजा को भी संदेह हुआ कि कहीं उधार से बचने के लिए तेनालीराम की कोई योजना तो नहीं है।
राजा तेनालीराम के घर पहुंचे तो वहां तेनालीराम कंबल ओढ़कर पलंग पर लेटा हुआ था। उसकी ऐसी अवस्था देखकर राजा ने उसकी पत्नी से कारण पूछा। वह बोली,
महाराज, इनके दिल पर आपके दिए हुए उधार का बोझ है और यही चिंता इनको अंदर ही अंदर खाए जा रही है। एक हफ्ता पहले बुनकरों के मुखिया इनसे मिलने आए थे। बस महाराज, इसके बाद तो इन्होंने खाट ही पकड़ ली।
फिर राजा ने तेनालीराम से पूछा, हाँ तेनालीराम, अब तुम ही बताओ कि बुनकरों के मुखिया ने तुमसे ऐसा क्या कहा कि तुमने खाट पकड़ ली? हे महाराज, बुनकरों के मुखिया ने मुझसे कहा कि अब की बार ज्यादा बारिश होने की वजह से तय समय पर कपड़ा नहीं बना पाए हैं, सो इसलिए कृपया करके दो महीने का समय और दे दिया जाए। अब आप ही बताइए महाराज, मैंने तो आपसे वादा किया था चार महीने का, अब भला आपसे और ज्यादा समय मैं कैसे मांगता? बस यही सोच करके मैं बीमार हुआ जा रहा हूं। राजा ने तेनालीराम को सांत्वना दी और कहा, तेनालीराम तुम परेशान मत हो, तुम मेरे उधार चुकाने के लिए बंधे हुए नहीं हो, इसलिए चिंता छोड़ो और शीघ्र ही स्वस्थ होकर दरबार में आओ। यह सुन तेनालीराम पलंग से कूद पड़ा और हंसते हुए बोला, महाराज धन्यवाद। यह देख राजा ने तेनालीराम से पूछा, यह क्या तेनाली, इसका मतलब तुम बीमार नहीं थे? मुझसे झूठ बोलने का तुम्हारा साहस कैसे हुआ? राजा ने क्रोध में पूछा। नहीं नहीं महाराज, मैंने आपसे झूठ नहीं बोला। मैं उधार के बोझ से बीमार था। आपने जैसे ही मुझे उधार से मुक्त किया तभी से मेरी सारी चिंता खत्म हो गई और ऊपर से उधार का बोझ हट गया। इस बोझ के हटते ही मेरी सारी बीमारी भी जाती रही और मैं अपने को स्वस्थ महसूस करने लगा। अब आपके आदेशानुसार मैं स्वस्थ और प्रसन्न हूं और दरबार में आने के लिए तैयार। हमेशा की तरह राजा के पास कहने के लिए कुछ न था। वह तेनाली की बातों पर मुस्कुरा पड़े।